तो अगर आप लोग भी गोल्ड के अंदर ट्रेड करते हो तो आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन होगा कि गोल्ड के अंदर ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जो हम यूज़ करके अच्छा प्रॉफिट निकाल पाएँ एंड हम ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं जिससे हम गोल्ड के अंदर बहुत ही अच्छा प्रॉफिट निकाल पाते हैं। तो चलिए आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है एंड अगर वीडियो वीडियो कंप्लीट वॉच करते हो एंड आप इन चीज़ों को फॉलो करते हो, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आज से जैसे आप गोल्ड में अभी तक ट्रेड कर रहे थे, आज के बाद आपका गोल्ड में ट्रेड करने का जो नज़रिया है वो बदल जाएगा एंड then आपकी Trading गोल्ड के अंदर बेटर हो सकती है, आपके रिजल्ट बेटर हो सकते हैं। तो सबसे पहले देखो आप गोल्ड के अंदर मिस्टेक क्या करते हो, आप कभी भी बड़े टाइम फ्रेम को ध्यान में नहीं रखते हो। आप ऑलवेज अगर आप सिर्फ पाँच मिनट का चार्ट का आप यहाँ पे पैटर्न देख रहे हो कि ये पैटर्न बन रहा है पंद्रह मिनट का या एक मिनट का, तो आप टोटली रॉन्ग हो, क्योंकि आप पाँच मिनट के चार्ट के ऊपर आप कभी भी ट्रेड नहीं कर सकते। हाँ, आपको जो ट्रेड एंट्री करनी है वो आपको फाइव मिनट के ऊपर ही करनी है, बट स्टिल आपको पहले वन डे की कैंडल देखने की आज दिन क्या था, लास्ट दो दिन से मार्केट कहाँ के लिए जा रही है, लास्ट एक वीक से क्या हो रहा है, आपको पहले मार्केट का ट्रेंड पता होना चाहिए। तो पहली चीज़ याद रखो कि ट्रेंड मीन्स कि सुबह जब मार्केट ओपन हुई थी, आप जिस टाइम मार्केट में जा रहे हो उस टाइम मार्केट कहाँ पे है, बाइंग में है उस टाइम से या सेलिंग में है। तो चलिए इसके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देता हूँ, एक ऐसा इंडिकेटर जो आपको किसी ने आज तक नहीं दिखाया होगा। आपको सिंपली इंडिकेटर पे आना है, ठीक है, पावर ऑफ थ्री है यहाँ पे। चलिए आप मैं इसको लगा देता हूँ, ये इंडिकेटर आपको सिंपली ये दिखा देगा। अब मैं वन आवर के ऊपर जा रहा हूँ कि मार्केट का ओपन क्लोज, ओपन कहाँ पे हुई थी, अभी कहाँ पे, हाई कहाँ पे है, लो कहाँ पे। देखो मार्केट अभी इस वाले रेशियो पॉइंट पे, इसका हाई आज दिन का कहाँ पे है टू फाइव एट नाइन पे, एंड ओपन कहाँ पे हुई थी मार्केट अभी two five seven eight. That means अभी मार्केट एक हाई लगा चुकी है, वापस जहाँ से ओपन हुआ था उस प्राइस पे आ रहा है, एक लो भी लगा दिया है टू फाइव सेवन जीरो। इंडिकेटर को मैं अब यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, तो हमें आइडिया हो गया कि आज दिन मार्केट जो वो बुलिश रही है। उसके बाद आपको फोर आवर के ऊपर आना है। देखिए फोर आवर के ऊपर भी आपको मार्केट में एक अच्छा खासा दिख जाता है कि फोर आवर में मार्केट का ट्रेंड कहाँ के लिए है। देन आप वन आवर के ऊपर वॉच करोगे तो इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको हर टाइम टाइम फ्रेम के ऊपर देखना है कि मार्केट का ट्रेंड कहाँ के लिए है, मार्केट साइड व्यू है, अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है, तो आपको ट्रेंड दिख जाता है। देन आप पंद्रह मिनट के ऊपर आके या पाँच मिनट के ऊपर आके आप अपना सपोर्ट रेजिस्टेंस जो भी है आपका वो देख के आप ट्रेड लोगे। और एक और चीज़, आप मिस्टेक यहाँ पे लोग ये करते हैं कि किसी भी टाइम आप सोचते हो कि हम ट्रेड कर सकते हैं मार्केट के अंदर, चाहे सुबह हो, दोपहर हो, शाम हो, नहीं, आपको ट्रेड उसी टाइम करना है जब मार्केट के अंदर मूवमेंट होगा। जिस टाइम मूवमेंट मीन्स कि जिस टाइम मैक्सिमम ट्रेड एक्टिव होंगे। अब वो कैसे आपको पता चलेगा, देखो यहाँ पे मार्केट में सेशंस होते हैं, हमारे पास मेनली चार सेशन है, Tokyo, London, New York and सिडनी, ठीक है। हमारा पहले सिडनी एंड टोक्यो आता है एंड हमारे मेजर दो सेशन है वो है हमारा न्यूयॉर्क एंड लंदन। और वो कैसे आप मालूम करोगे कि यहाँ कौन सा कब यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, आपको सिंपली फॉरेक्स फैक्ट्री पे जाना है। देन यहाँ लास्ट पे आओगे तो देखिए यहाँ पे आपको चारों सेशंस की टाइमिंग दिखा देगा। यहाँ पे हमारा पहले सिडनी है, Tokyo and then London. And अब सबसे बेस्ट आपको ट्रेड कब करना है वो है जब यहाँ पे लंदन सेशन ओपन होता है। आप इवन 11 बजे भी दोपहर 11 ए एम की अगर आप ट्रेड करते हो तो आपको मोमेंट अच्छा खासा देखने को मिलेगा। एंड लंदन सेशन के ऊपर आप 11 से 1 डेढ़ दो तक आप यहाँ पे मोमेंट रहेगा, डेढ़ बजे के बीच में टू थर्टी पी एम तक, देन मार्केट नॉर्मल हो जाएगी। इसके अंदर आप 70 से 80 पिप आराम से कैप्चर कर सकते हो। अदरवाइज आप पूरे दिन रात को ट्रेड लगा के रखते हो, वही 10-20 पिप मार्केट ऊपर नीचे जाती है, कोई मूवमेंट नहीं होता अगर कोई न्यूज़ ना हो तो। तो पूरे दिन ट्रेड करने का मतलब नहीं बनता जब आपको सेटअप मिले एंड जिस टाइम ये टाइमिंग जब मार्केट में मैक्सिमम ट्रेडर एक्टिव हो एंड देन बेस्ट है उसके बाद न्यूयॉर्क। जैसे ही न्यूयॉर्क ओपन होता है एंड लंदन चल रहा होता है, ये सबसे पीक होता है गोल्ड में ट्रेड करने का। अगर आपको कम टाइम में प्रॉफिट निकालना है तो मोमेंट अपने पीक पे यहाँ पे होता है। अदरवाइज या कोई न्यूज़ वगैरह हो तो वो आप सिंपली यहाँ पे फॉरेक्स फैक्ट्री पे चेक कर सकते हो। छः सिक्स पी एम को मैक्सिमम न्यूज़ यहाँ पे होती है, सिक्स थर्टी या सेवन पी एम के रेंज में। एंड ये रेड न्यूज़ जो होती है ये सबसे जिसमें डाटा आगे होता है, ये सबसे खतरनाक न्यूज़ होती है जिसके अंदर मैक्सिमम मोमेंट यहाँ पे देखने को मिलता है। तो एक तो आपको ये करना है कि आपको बड़े टाइम फ्रेम पे देखना है, सेकंड चीज़ आप कौन से टाइम पे कर रहे हो एंड कौन से सेशंस के अंदर ट्रेड कर रहे हो वो इंपॉर्टेंट होता है। अगर अदरवाइज आप अगर मार्केट साइड व्यू में है तो कोई मैटर ही नहीं बनता, कोई वहाँ पे बनता ही नहीं आपका ट्रेड करना। अगर मार्केट साइड व्यू के अंदर है, मार्केट वही बीस पिप का अप डाउन अप डाउन देते रहेगी एंड देन आप वहाँ पे बड़े ट्रेड और लगाते रहोगे, लॉट लगाते रहोगे, आप बहुत लॉट लगा दो, जब मार्केट ब्रेकआउट करेगी अगर आपके रिवर्स में है तो आपका अकाउंट वॉश हो सकता है। इसलिए अदरवाइज जब भी मार्केट एक अप ट्रेंड में हो तो उससे ट्रेंड के साथ ट्रेड करो ऑलवेज। अप ट्रेंड में हो या डाउन ट्रेंड में हो तभी ट्रेड करो, अगर साइड वे मार्केट है तो ट्रेड मत करो। चलिए ये हो गया दो चीज़। देखिए उसके बाद अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि आप एंट्री कहाँ पे ले रहे हो, ठीक है। मैं लास्ट चीज़ यही बोलूँगा, आप गोल्ड के अंदर ट्रेड कर रहे हो, प्रॉफिट बनाने की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है वो है पेशेंस। क्योंकि मैं लास्ट अभी मेरे को मार्केट में पाँच साल हो रहे हैं यहाँ पे गोल्ड में ट्रेड करते हुए, बट एक चीज़ आपको बोल सकता हूँ, ऐसा कोई इंडिकेटर नहीं, ऐसी कोई भी स्ट्रेटजी नहीं है जो आप यहाँ पे लगा के आप उसको देख के ट्रेड लगाओगे ना आपको प्रॉफिट होगा। एक ही चीज़ है, मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, आपने आपके ऊपर अगर आप कंट्रोल पेशेंस रखते हो एंड डिसिप्लिन, ये चीज़ फॉलो करोगे आप लाइफ में, आपको चाहे आप दो मंथ से ट्रेड कर रहे हो या छः साल से ट्रेड कर रहे हो, डिसिप्लिन आप फॉलो नहीं करोगे तो आप कभी प्रॉफिट नहीं निकाल पाओगे, आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन ही नहीं सकते अगर आप ये अपने ऊपर काम नहीं करोगे। अपने ऊपर किन चीज़ों पे काम करना है, सबसे पहले डिसिप्लिन आपका होना चाहिए, कुछ रूल सेट करने हैं, ठीक है। रूल मीन्स कि मुझे जो मेरा अकाउंट है, अकाउंट रिस्क मैनेजमेंट, मेरे को कितना रिस्क लेना है वही हर ट्रेड पे वही होना चाहिए। एंड मुझे दिन के कितने ट्रेड लेने हैं उतने ही होने चाहिए हर दिन। अगर आपने एक भी दिन वो रूल ब्रेक कर दिया, दैट मीन्स कि आप डिसिप्लिन नहीं फॉलो कर रहे हो एंड आप कभी भी अच्छे ट्रेडर या प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन पाओगे। भले आप एक मंथ में आप करोड़ों कमा लो, ये गारंटी है कि अगर आप डिसिप्लिन, रिस्क मैनेजमेंट, अपने माइंड को कंट्रोल नहीं करोगे, दो मंथ के बाद, तीन मंथ के बाद आप लॉस में ही होंगे। आप जितना प्रॉफिट निकालो एक वीक, एक दिन के अंदर, ये गारंटी है। एंड आपने ये चीज़ खुद देखी होगी। सबसे बड़ा स्ट्रेटजी यही है कि अपने आप को कंट्रोल करना, अपने लॉट साइज़ के ऊपर, अपने रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर, अपनी ओवर Trading के ऊपर, अपना यहाँ पे जो टाइम है, हर टाइम मार्केट में घुसे नहीं रहना है। अपनी परफेक्ट एंट्री का वेट करो एंड ट्रेड लो, निकल जाओ, ठीक है। अब अभी मार्केट यहाँ पे है, मार्केट साइड व्यू में है, ठीक है, तो हमें ट्रेड करने का मतलब नहीं बनता। हमारी सेलिंग यहाँ ऊपर टॉप पे रहेगी, हमें बाई करना है यहाँ से। अगर हमें दिखता है कि बाई होगा तो हम यहाँ पे करेंगे, अदरवाइज अगर यहाँ से ब्रेकआउट होगा हम सेल करेंगे। तीस से चालीस पिप का एसएल दे के हम अपने एसएल को बार बार बढ़ाते नहीं रहेंगे। अगर वो करोगे, जो मैं कर रहा था चार साल पहले जब मैंने स्टार्ट किया था, यही सेम मेरे साथ हो रही थी कि जैसे अब यहाँ मैंने बाई कर दिया, अब मैंने यहाँ नीचे रखा एसएल, मार्केट नीचे आ रही है, मैं, मैं करता बढ़ा रहा हूँ अपना एसएल, एंड एक टाइम ऐसा आ रहा है कि मेरा तो सेवेंटी परसेंट कैपिटल लॉस में चले गया यार, अब क्या मैं एसएल लूँ यहाँ पे, thirty seventy percent loss book क्यों करूँ मैं, क्या पता मार्केट वापस आ जाए। इसी चक्कर में मेरा अकाउंट खाली। एंड कभी कभी ऐसा हो रहा था कि अगर मैंने एट्टी परसेंट लॉस बुक कर दिया, जहाँ मैंने एसएल रखा वहीं पर टच करके मार्केट वापस चले गई, या एसएल रखा कर ही चले गया। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ये पहले डिसाइड करना होता है कि एसएल कहाँ पे है मेरा, मैं कितना रिस्क लूँगा, देन उस पर होता है ना लास्ट डिसीजन होना चाहिए, फिर वो जो आपने ले लिया वो फिर चेंज नहीं होना चाहिए, तो वो फॉलो करो। एंड आपको अगर हमारे फ्री के सिग्नल्स चाहिए, नीचे व्हाट्सएप ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप की लिंक है, उसको ज्वाइन करो। अकाउंट हैंडलिंग की सर्विस यहाँ पे हमने स्टार्ट कर दी है, उसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो। हमारा जो प्रीमियम ग्रुप था वो अभी फ्री में है एंड ये लिमिटेड टाइम के लिए, जो लोग इसमें ज्वाइन हो जाएंगे उनको फ्री में सिग्नल मिलने वाला है आगे जाके। एंड अभी तो हम दे रहे हैं, मतलब कंटिन्यू आपको फ्री में सिग्नल मिलेंगे डेली, जो मैं खुद ट्रेड कर रहा हूँ वही ट्रेड। तो अभी क्या अभी ग्रुप ज्वाइन करो एंड मैक्सिमम लोगों को शेयर करो ताकि बाकी लोग भी प्रॉफिट निकाल पाएँ। फ्री के अंदर आपको सिग्नल मिले, अदरवाइज आपको बहुत पे करना पड़ता है इसके लिए। तो मेरे को कांटेक्ट करो, मैं आपको अपने प्रीमियम ग्रुप में ऐड कर दूंगा। नीचे जो ग्रुप है उसमें पहले ज्वाइन हो जाओ, वहीं से आपका कॉन्टैक्ट हो सकता है मेरे साथ। व्हाट्सएप है, टेलीग्राम है, कहीं पर भी ज्वाइन हो जाओ, आप वहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। Thank you friend.